Hi, good evening everyone, hope everybody is doing great. So finally expiry खत्म हो चुकी है। वेल, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी, काफ़ी ज़्यादा चॉपी मूव्स थी आज, but somehow we managed it. So Nifty और banknifty दोनों ही आज गैप डाउन खुले थे और Nifty गैप डाउन खुलने के बाद जो सिक्सटीन हंड्रेड, 16,300 का लेवल है वहाँ पे उसने थोड़ा आ, मतलब सबसे पहले वहाँ रेसिस्टेंस देखा और फिर उसी लेवल पे सपोर्ट लिया और वहाँ से फिर कंटिन्यूसली ऊपर जाने लग गई। और थोड़े टाइम बाद अराउंड वन ओ क्लॉक के आसपास Nifty वापस से थोड़ा नीचे आई एंड उसने कोशिश की 16,300 के लेवल पे वापस आने की, लेकिन वो वहाँ तक नहीं आई एंड then वहाँ से कंटिन्यूसली फिर ऊपर की तरफ रैली दिखा दी। एंड कहाँ क्लोज किया है? एग्जैक्टली 16,500 के लेवल पे, जो मल्टीपल टाइम सपोर्ट बन रहा था और उसके बाद फिर जो मल्टीपल टाइम रेसिस्टेंस बन रहा था, अब वापस से उसी लेवल पे क्लोज किया है Nifty ने। और ये बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहेगा, मतलब एटलीस्ट मैं तो बहुत एक्साइटेड रहूंगा देखने के लिए कि अब यहाँ से क्या होता है, because जो मल्टीपल टाइम सपोर्ट था अब वो रेसिस्टेंस भी वो बन गया था, लेकिन अब क्या होता है, क्या वो वापस लेवल वो रिजेक्शन होगा या वो कम, वो मतलब बहुत अच्छे से टूट देगा लेवल। और वहीं अगर banknifty देखेंगे सो banknifty भी आज थोड़ा गैप डाउन खुला था एंड then उसके बाद फिर 34,800 का जो लेवल है ऑलमोस्ट पूरे दिन उसी के अराउंड घूमता रहा banknifty. पहले थोड़ा ऊपर गया, उस लेवल को तोड़ा, फिर वापस से उस लेवल को ब्रेक किया नीचे की तरफ, फिर वापस कोशिश की तोड़ने की एंड फाइनली जब लास्ट में Nifty कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ मूव दे रही थी, वैसे ही banknifty ने कंटिन्यूसली 34,800 से बहुत अच्छी मूव दी और 35,000 के ऊपर भी बहुत अच्छे से क्लोज कर दिया है। सो, चलिए अब सबसे पहले मैं अपनी ट्रेड आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, उसके बाद फिर हम देखेंगे कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स। तो मैं आपको सबसे पहले अपनी पोजीशंस दिखा देता हूं, इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूं। सो रिफ्रेश करके देखेंगे तो 2112 आज ग्रीन में क्लोज किया है। वेल ऑर्डर बुक में दिखाऊंगा तो नाइन फोर्टी को मैंने shortstraddle बेच दिया था 16,300 का। उसके बाद मार्केट थोड़ी ऊपर जा रही थी तो 1021 पे मेरा calloption का स्टॉप लॉस हिट हो गया था एंड उसके बाद फिर मार्केट काफ़ी देर तक एक ही रेंज में ट्रैवल कर रही थी and I was little happy because मतलब मेरे को theta डीके काफ़ी अच्छा मिल रहा था। लेकिन उसके बाद फिर मार्केट थोड़ा नीचे की तरफ रिट्रेस हुई, जैसा मैंने बताया था कि मतलब 16,300 वापस से उसने कोशिश की टेस्ट करने की, इस वजह से मेरे को वापस 16,300 calloption में री एंट्री मिली और री एंट्री मिलने के बाद जस्ट 10-15 मिनट में ही मार्केट फिर कंटिन्यूसली ऊपर जाती चली गई, जिसकी वजह से जो मेरा calloption री एंट्री था उसमें मेरे को स्टॉप लॉस हिट हो गया और उसके बाद फिर मैंने आ, सारा ही एग्जिट कर दिया। सो, अगर आप मॉर्निंग से देखेंगे आज पूरी मेरी ट्रेड, सो मैंने मॉर्निंग में तो मैंने टोटल तीन ट्रेड ली थी, जिसमें मैंने दो calloption ली थी और एक putoption ली थी। सो मेरे दो calloption का स्टॉप लॉस हिट हो गया, जो मैंने मॉर्निंग में calloption बेचा था और मेरा री एंट्री वाला calloption, दोनों में मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया था। एंड putoption जो मैंने मॉर्निंग में बेचा था वो मैंने वैसे ही रखा और वो इंटैक्ट पूरे दिन रहा। सो जो मैंने putoption 46 का बेचा था वो मैंने 0.45 का उसमें बुक कर लिया है।
तो चलिए एक बार मैं आपको चार्ट्स में दिखा देता हूँ, सो आपको ज़्यादा आप, आपको बेटर समझ आएगा। सो अब आप देखेंगे तो मार्केट अच्छी अच्छी खासी गैप डाउन खुली थी एंड ये जो मैंने रेंज बताई थी 16300 इसी के नीचे खुली थी, लेकिन फिर ये फिर कंटिन्यूसली ऊपर जाती चली गई और इस लेवल पे सपोर्ट लिया अच्छे से एंड then वो उसने अच्छी खासी बुलिश रैली दिखाई है। सो, अब आ, मैंने 940 एग्जैक्टली इस कैंडल पे आ, इस कैंडल पे मैंने अपनी ट्रेड एग्जिट एंट्री कर ली थी एंड उसके बाद 1021 पे आप देखेंगे तो इस कैंडल पे मेरा पहला जो मैंने calloption बेचा था वो उसका स्टॉप लॉस हिट हो गया था। और उसके बाद आप देखेंगे तो मार्केट पूरी इसी रेंज में थी एंड मेरे को कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। लेकिन फिर वन फोर को इस कैंडल पे आ, मेरे को जो मेरा calloption है उसमें वापस से री एंट्री मिल गई थी ऑप्शन, और उसके इमीडिएटली बाद 10 मिनट बाद ही 122 इस कैंडल पे मेरे को री एंट्री वाले calloption में मेरे को स्टॉप लॉस हिट हो गया। और उसके बाद आप देखेंगे तो कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर गई, जिसकी वजह से आ, मेरे को putoption में अच्छा प्रॉफिट हो गया, तो इसलिए मैंने ओवरऑल ग्रीन में बुक किया है। अब गाइस ऐसे दिन मतलब अब जो ये वाला दिन है इसमें मैं मार्केट को ब्लेम नहीं कर सकता और हम में से कोई भी मार्केट को ब्लेम नहीं कर सकता। You should always remember, अगर आप लॉस कर रहे हो या प्रॉफिट कर रहे हो it is only your responsibility. So ऐसे दिन काफ़ी आएंगे। वेल अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो मार्केट बस मतलब ऊपर ही गई है, because आप देखेंगे तो 16250 की रेंज से 16500 तक गई है मार्केट, लेकिन उस पूरे दिन के बीच में अगर आप देखेंगे तो कितनी चौपी मूव्स थी। आप देखेंगे तो यहाँ से मार्केट पहले नीचे आई, फिर ऊपर गई, फिर यहाँ पे थोड़ा रिट्रेस किया, फिर कंटिन्यूसली ऊपर गई और फिर यहाँ से काफ़ी ज़्यादा नीचे आई, काफ़ी स्टीप करेक्शन थी। सो, जो स्ट्रैंगल बेच रहे हैं उनको तो मेरे हिसाब से इतनी दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जो shortstraddle बेचते हैं उनको काफ़ी दिक्कत होती है, because shortstraddle आप अगर एट द मनी का बेच रहे हैं तो प्रीमियम्स काफ़ी काफ़ी जल्दी स्पाइक होने लग जाते हैं, because at the money का आपने ऑब्वियसली बेचा है। और जो इतनी जो स्टीप मूव्स आती हैं इसमें प्रीमियम्स बहुत ज़्यादा जल्दी स्पाइक होते हैं, जिसमें आपके स्टॉप लॉसेस बहुत ही जल्दी क्विकली हिट हो जाते हैं और आपको पता भी नहीं चलता। सो, इस वजह से आपको खुद ही अपना मतलब ऐसा देखना है, ऐसा आपको अपना सिस्टम डिजाइन करना है जिसमें आपको इतनी ज़्यादा दिक्कत ना हो एंड ओवरऑल इवेंचुअली आप इसमें प्रॉफिटेबल हो जाएं। सो, चलिए अब कल uh, के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स देख लेते हैं। सो, जैसा डिस्कस किया था 16300 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है और इसी लेवल पे मार्केट ने अच्छे से सपोर्ट लिया और कंटिन्यूसली ऊपर गई है। सो, अब 16500 का जो लेवल है बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है, because आप देख सकते हैं ये पहले जो ये सपोर्ट था अभी रेसिस्टेंस बन चुका था और इसी लेवल पे क्लोज किया है मार्केट ने। अगर फ्राइडे कल अगर मार्केट फ्लैट खुली और इसके इस लेवल के ऊपर निकलती है 16500 निकलता है, देन 16600 बहुत ही जल्दी इसमें टारगेट आ सकता है। और उसके बाद फिर 16800 ही है जो नेक्स्ट रेसिस्टेंस है Nifty के लिए।
और वहीं अगर आप ऊपर नीचे की तरफ देखेंगे सो 16300 अब एक सपोर्ट बन चुका है और अगर 16300 निकलता है देन उसके बाद ये 16220 की जो रेंज है तो आप ये पूरी रेंज देख सकते हैं, ये मैं बना देता हूँ, ये पूरी रेंज, ये पूरी रेंज एक सपोर्ट का काम कर सकता है। और जब तक इसके नीचे नहीं निकलेगी आई डोंट थिंक थोड़ा मार्केट बेरिश होगा, बिकॉज आप देखेंगे तो आज भी इसने कोशिश की लेकिन यहीं से इसी लेवल से फिर कंटिन्यूसली ऊपर की रैली दे दी। सो, अगर 16220 निकलता है देन उसके बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट आ जाता है वो 16,000 ही है, बिकॉज 16,000 एक बहुत इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी है। एंड हमने लास्ट टाइम भी देखा था 16,000 मार्केट कंटिन्यूसली जब गिर रही थी 16,000 पे टच करते ही फिर वो कंटिन्यूसली 200-250 पॉइंट की ऊपर की तरफ रैली दिखाई थी। सो 16,000 बहुत ही इंपॉर्टेंट अभी सपोर्ट है Nifty के लिए। और वही अब हम banknifty देखेंगे। सो banknifty भी आज एक गैप डाउन खुला था और उसके बाद फिर वो कंटिन्यूसली ऊपर जाता चला गया, लेकिन वो इतना ही आसानी से नहीं गया, उसने काफ़ी प्राइस एक्शन दिखाया एंड प्राइस एक्शन दिखाने के बाद वो ऊपर गया है। सो अब उसने कहाँ क्लोज किया है एग्जैक्टली अपने रेसिस्टेंस पे जो 35 150 के आसपास है। सो अगर मार्केट फ्लैट खुले और banknifty 35 150 तोड़ता है देन 35 400 एक बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है जो नेक्स्ट रेसिस्टेंस आ जाता है। और अगर 35 400 निकलता है देन उसके बाद जो नेक्स्ट इमीडिएट रेसिस्टेंस आ जाता है वो 35 900 ही है। और 35 900 से पहले आई डोंट थिंक कोई इतना इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है banknifty के लिए। और वहीं आप नीचे की तरफ देखेंगे सो 34 800 वापस से इंपॉर्टेंट सपोर्ट मैं बोलूँगा, बिकॉज ये कंटिन्यूसली सपोर्ट ले रहा था और वापस से इसी लेवल पे थोड़ा होवर किया एंड वहाँ से फिर वो कंटिन्यूसली ऊपर गया है। सो 34 800 अभी भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और जब तक ये नहीं टूटता आई डोंट थिंक Nifty और banknifty दोनों ही नीचे जाने वाले हैं। और अगर ये टूटता है देन उसके बाद जो इमीडिएट सपोर्ट आ जाता है वो 34 400 का ही है। वेल uh, well, उससे पहले ऑब्वियसली जो आजकल लो है वो अराउंड 34 660 ये भी एक सपोर्ट एक्ट कर सकता है। लेकिन uh, जो मैं आपको सिर्फ बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट बता रहा हूँ जो 34 400 का है और वो मतलब वो नहीं टूटना चाहिए। अगर वो टूटा तो वापस से banknifty थोड़ा बेरिश हो सकती है आने वाले trading सेशंस के लिए। और वहीं Indiavix देखेंगे तो Indiavix आज थर्सडे था, वीकली एक्सपायरी है। सो जो भी जो भी ओटीएम के ऑप्शंस हैं वो सारे ज़ीरो हो जाते हैं, इस वजह से मतलब Indiavix भी थोड़ी नीचे आई है एंड फाइनली 20 के नीचे है। लेकिन अब देखेंगे नेक्स्ट वीक कैसा जाता है एंड उस हिसाब से वी विल डिस्कस कि आगे क्या होता है। So that's it for today guys, ये था Nifty और banknifty का एनालिसिस। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड मुझे कमेंट करके बताएं कि आपने क्या ट्रेड किया एंड कैसा रहा पूरा आपका दिन। सो यही था आज के लिए and let's meet in the next video then.